कोई तामझाम नहीं, बहुत कम चीज़ में ये जल्दी बन के रेडी हो जाता है।
आप लोग ये laddu देखिए कितना प्यारा बना है, कितना कलरफुल बना है। इसे देख के ना मुंह में पानी आ रहा है। गणेश जी भी बहुत खुश हो जाएंगे। फ्रेंड्स, आप सबको मेरी ओर से गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं।
तो चलिए इसे जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले पैन को गरम करने के लिए रख देंगे। पैन जैसे ही गरम हो जाएगा तो इसमें हम दो चम्मच, दो बड़े चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे, देसी घी डाल देंगे। घी में बनाएंगे तो इसकी स्वाद जो बहुत अच्छी आएगी। तो घी जैसे ही अच्छे से मेल्ट होने लगे तो इसमें एक कप बेसन ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पर एक कप बेसन ली हूँ। आप जितना करोगे उसी हिसाब से सारे जो चीज़ है उसे बढ़ाते जाना या फिर कम करते जाना। तो इसे हम फ्लेम को स्लो रख के 10 मिनट तक ऐसे ही भूनते रहेंगे, स्पैचुला को चलाते रहेंगे। एकदम से इसे छोड़ देंगे तो नीचे से जल जाएगा, तो इसे इसे चलाते रहेंगे। और जो घी लगा है तो ये जो दाना दाना बन चुका है इसे हम स्पैचुला के हेल्प से ऐसे तोड़ते रहेंगे, जैसे वो अच्छे से मिक्स हो जाए, सब एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाए, घी इसमें मिल जाए अच्छे से। और इसे हम ऐसे ही चलाते रहेंगे, एकदम से बिल्कुल रुकेंगे नहीं, हम इसे तोड़ते रहेंगे और चलाते रहेंगे। जब हमें घी कम लगेगी तब हम बाद में भी घी ऐड कर सकते हैं। बाद में घी देंगे तो उसकी फ्लेवर और भी अच्छे से आएगी। और अभी मैं इतनी दो चम्मच घी में अभी हम इसे भून लेंगे, जैसे इसकी कलर चेंज हो जाएगी, गोल्डन कलर आएगी, धीमी सी हल्का सा खुशबू आएगी तो हम इसे बंद कर देंगे। अब ये भून के इस तरह कलर हो जाएगी। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे, इसे हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ये थोड़ी सी हल्का ठंडा हो जाए, गर्म भी होना चाहिए, उसके बाद हम चीनी इसमें ऐड करेंगे, पाउडर शुगर इसमें ऐड करेंगे। मिक्सचर जार में शुगर ले लेना और इसे मिक्स करके फिर इसमें ऐड कर देना। मैं इसमें इलायची भी ऐड की थी, चीनी में मैंने इलायची को भी ग्राइंड कर ली। आपके पास इलायची पाउडर हो तो इलायची पाउडर ज़रूर इसमें ऐड करना, क्योंकि उसकी फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। और इसे हम मिला लेंगे, क्योंकि अभी थोड़ी सी गर्म है तो हाथों पे लग जाएगी, तो इसे मैंने स्पैचुला के हेल्प से पहले मिला लिया, फिर हाथों से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
अब मैंने स्पैचुला को रख लिया। अब हाथों से मिक्स करेंगे क्योंकि हाथ से अच्छी तरह मिक्स कोई नहीं कर सकता। इसे हाथों में इस तरह मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे चीनी को चारों ओर। अभी भी गर्म है, आराम आराम से करना है, पर बहुत ड्राई है तो मैं इसमें घी ऐड करूँगी। इसमें घी ऐड करेंगे इसे। अब मैंने इसमें और एक बड़े चम्मच घी ऐड किया है। इसके बाद हम लीड लगा लेंगे। गैस बिल्कुल नहीं जलाएंगे, बस चीनी और घी को एक साथ मिक्स करके इसे लीड लगा लेंगे कुछ देर के लिए, ताकि चीनी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और आप देख लो, घी डालने के बाद इसे लीड लगाने के बाद ये इस तरह हो गया है। जितना घी चाहिए आप उसमें देना। इसमें मेरा ना हाफ कप घी गया है, एक कप बेसन के लिए, और हाफ कप चीनी की पाउडर भी मैंने इसमें ऐड किया है। बस हल्का हल्का गर्म है और जैसे हम हाथों में ऐसे laddu बनाते हैं, इसे दबा दबा के ऐसे राउंड शेप में कर देंगे, इस तरह इस तरह कर देंगे और laddu बना के इसे रख लेंगे। दो हाथों के हेल्प से इसे हम फिर से राउंड राउंड बना के इस तरह आराम से बनाएंगे। कितना प्यारा और कितना चिकना दिख रहा है, आप देख सकते हो। और टाइम बिल्कुल नहीं गई, थोड़ी सी टाइम जाएगी इसमें जब हम भुनेंगे बेसन को, बस बाकी बेसन रेडी है, laddu रेडी है। और जल्दी जल्दी हम भोग बनाएंगे गणेश जी के लिए। तो आप लोग इस laddu को ज़रूर ट्राई कीजिए। एकदम से कम चीज़ में बनाई है, कोई भी इसमें तामझाम नहीं, आप देख सकते हो। और कितना अच्छी अच्छी laddu बन रही है। और कोई दूसरा laddu बनाएंगे तो थोड़ी सी तो टाइम हमें लगेगी, पर बेसन की laddu ये जो मैंने बनाया है इस तरह बनाओगे तो बिल्कुल टाइम नहीं लगेगी, झटपट बन के रेडी हो जाएगी। आपका जब मन करे आप इस टाइप की laddu बना के आप भोग लगा सकते हो, बच्चों को दे सकते हो, खुद भी ले सकते हो। मेरा आखिरी laddu बन गया है। मुझे बहुत खुशी मिल रही है कि मैंने सारे laddu अच्छे से बना लिया है। तो अब जो हमारी सारी laddu बनके अभी रेडी है, तो इसे हम थोड़ी सी सजा लेंगे। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देख लो, देखो कितना अच्छी तरह बना है, कितना प्यारा लुक दे रहा है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और इसे थोड़ी सा सजाने के लिए आलमंड को इसके ऊपर दे देंगे या फिर पिस्ता को दे देंगे, थोड़ी सी आँखों को भी अच्छा लगे, जैसे बाज़ार में मिलता है वैसे इसे बना लेंगे। और मुझे तो बहुत मज़ा आया laddu बनाने में, आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इस बार गणेश चतुर्थी में आप इसी laddu को आप बना के अपना भोग लगाइए और ख़ुद खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। तो आप लोग को मेरी ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो अपनी फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ भी आप शेयर कीजिए, वो लोग भी करेंगे। तो अगर कोई चैनल पर न्यू हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.